नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। शुरू करते हैं 25 जुलाई 2024 दिन गुरुवार की Choghadiya मुहूर्त। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्रतिदिन Choghadiya मुहूर्त की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं गुरुवार की Choghadiya मुहूर्त। सूर्योदय होगा सुबह पाँच बजकर उनतालीस मिनट पर और सूर्यास्त होगा शाम के सात बजकर सोलह मिनट पर। अभिजीत मुहूर्त का समय रहेगा दोपहर बारह बजे से बारह बजकर पचपन मिनट तक और राहु काल का समय रहेगा दोपहर दो बजकर दस मिनट से तीन बजकर बावन मिनट तक। की शुभ चौघड़ियाँ इस प्रकार रहेंगी। शुभ चौघड़ियों का समय रहेगा सुबह पाँच बजकर उनतालीस मिनट से सात बजकर इक्कीस मिनट तक। चार चौघड़ियों का समय रहेगा सुबह दस बजकर पैंतालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर अट्ठाईस मिनट तक। लाभ चौघड़ियों का समय रहेगा दोपहर बारह बजकर अट्ठाईस मिनट से दो बजकर दस मिनट तक। अमृत चौघड़ियों का समय रहेगा दोपहर दो बजकर दस मिनट से तीन बजकर बावन मिनट तक। अमृत चौघड़ियों के समय सही प्रकार के शुभ एवं मांगलिक कार्य किए जा सकते हैं, लेकिन इस समय राहुकाल भी लग रहा है और राहुकाल के समय किए गए शुभ एवं मांगलिक कार्य फलदायी नहीं रहते, इसलिए इस मुहूर्त को त्यागना ही उचित है। शुभ चौघड़ियों का समय रहेगा शाम के पाँच बजकर चौंतीस मिनट से सात बजकर सोलह मिनट तक, लेकिन इस समय वारवेला भी लग रही है और वारवेला के समय किए गए शुभ एवं मांगलिक कार्य फलदायी नहीं रहते, इसलिए इस मुहूर्त को त्यागना ही उचित है। रात की शुभ चौघड़ियाँ इस प्रकार रहेंगी। अमृत चौघड़ियों का समय रहेगा शाम के सात बजकर सोलह मिनट से आठ बजकर चौंतीस मिनट तक। चर चौघड़ियों का समय रहेगा रात के आठ बजकर चौंतीस मिनट से नौ बजकर बावन मिनट तक। लाभ चौघड़ियों का समय रहेगा रात के बारह बजकर अट्ठाईस मिनट से एक बजकर छियालीस मिनट तक, लेकिन इस समय कालरात्रि भी लग रही है और कालरात्रि के समय किए गए शुभ एवं मांगलिक कार्य फलदायी नहीं रहते, इसलिए इस मुहूर्त को त्यागना ही उचित है। शुभ चौघड़ियों का समय रहेगा रात के तीन बजकर चार मिनट से 26 जुलाई की सुबह चार बजकर इक्कीस मिनट तक और अमृत चौघड़ियों का समय रहेगा 26 जुलाई की सुबह चार बजकर इक्कीस मिनट से पाँच बजकर उनतालीस मिनट तक। अमृत चौघड़ियों के समय सही प्रकार के शुभ एवं मांगलिक कार्य किए जा सकते हैं। तो ये थी जानकारी गुरुवार के Choghadiya मुहूर्त की। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।